आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कि कैसे हम कोई भी बिल या इनवॉइस बनाते हैं, बिल या कैश मेमो हम जिनको बोलते हैं, तो वो कैसे बनाएंगे ms word में, वो हम सीखेंगे। सबसे पहले विंडो are, फिर इसके अंदर विन वर्ड और ओके करा, जो नॉर्मल प्रोसेस है। फिर यहाँ से ब्लैंक डॉक्यूमेंट आप चूज़ करते हैं और इस तरह का फीचर जो ms word में आता है आपके। bill book जब स्टार्ट करेंगे बनाना, या यूँ कहें कि कैश मेमो या बिल, तो आपको क्या करना है, सबसे पहला काम लेआउट के अंदर आना है और इसका मार्जिन। तो आमतौर पे जो बिल होते हैं ना, वो आप जब किसी को बिल देते हैं जिस जिसके लिए, वो उस कैश का या उस पैसे का हिसाब रखता है, यानी फाइलों में अटैच वगैरह करेगा। तो अटैचमेंट वगैरह के लिए हमें ना साइड से उसका जो मार्जिन है वो अच्छा खासा छोड़ना चाहिए। तो आमतौर पे नॉर्मल हम छोड़ते हैं एक इंच होना ही होना चाहिए, तो एक इंच हमने चारों तरफ से छोड़ा, ठीक है। उसके बाद क्योंकि ये सेंटर में आना चाहिए तो डेढ़ या एक नहीं, मतलब एक एक ही चारों तरफ से छोड़िए। वो देने के बाद उसके बाद आप जैसे आप लिखते हैं, जैसे आपने लिखा बिल ऑब्लिक cash memo, तो और कंट्रोल ई कर देंगे, यानी कि होम में आकर ये वाला बटन सेंटर अलाइन। फिर आप एंटर मारेंगे, अगली लाइन शुरू हो जाएगा। यहाँ पे आपकी सर्विस जो भी आप देते हैं उसका नाम, जैसे आपने कहा राजा न्यूज सर्विसेज, तो ये आपने लिख दिया। फिर आपको क्या सर्विसेज आप देते हैं, आप कह रहे हैं कि हर तरह का न्यूज़पेपर और मैगजीन की सप्लाई करते हैं जी हम, तो इसको आपने एडजस्ट कर लिया जो भी आपको लग रहा है, इस तरह से आपने इसको ठीक ठीक से जो भी साइज आपको ठीक लगता है आप अपने हिसाब से जो एडजस्ट हो जाए वो कर लिया आपने। फिर इसके नीचे आप एंटर मारेंगे, तीसरी जो लाइन होती है उसमें आप एड्रेस डाल देते हैं। जैसे आपने कहा जो भी आपका एड्रेस है, जैसे आपने ये तीसरी लाइन में आपने आपका एड्रेस लिख लिया, इसको थोड़ा सा एडजस्ट करिए, अगर एग्जैक्ट इसके बराबर करना है तो कर सकते हैं, नहीं तो आप इसमें बीच का एक नंबर जैसे उन्नीस या बीस ऐसे मैंने ले लिया, ठीक है जी। इसको आप थोड़ा बड़ा भी रख सकते हैं, ये जो ऊपर वाला था इसको थोड़ा बड़ा भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, इसको थोड़ा छोटा या इसके बराबर रखेंगे तब भी चलेगा, ठीक है। यहाँ के बाद एक और करना है आपको, एंटर मारकर आपको ना कॉन्टैक्ट नंबर बताने चाहिए, तभी तो आपको कॉन्टैक्ट करेंगे। अगर किसी को आपकी सर्विस लेनी है या आपसे कोई बातचीत करनी है तो कॉन्टैक्ट नंबर आपने ऐसे किया तो इस तरह से नंबर्स अपने लिख दिए, ठीक है जी। बहुत सिंपल हम रख रहे हैं, बहुत ज़्यादा उसमें नहीं जा रहे हैं। तो ये एक हो गया। फिर आप एंटर मारेंगे, नीचे आ जाएगा। इस तरह के अगर निशान आता है, ये बोलता है कि आपका कोई ग्रामर मिस्टेक है, तो इस तरह आप उसको सही कर लीजिए, ठीक है जी। फिर आप नीचे करते हैं और ज़्यादातर देखा होगा बिल में ना एक बिल का नंबर होता है, बिल नंबर, आप उसको लेफ्ट कर लेंगे। फिर टैब बटन यूज़ करना है, टैब से थोड़ी स्पेस जो होता है दूर दूर स्पेस होता है, और यहाँ पे बिल नंबर के बाद एक ऑप्शन आता है डेटेड, कि आपका जो बिल है वो किस डेट का है, तो ये वहाँ तक करिए जहाँ तक आपका ये मार्जिन लास्ट तक। एंटर मारा आपने, फिर एक नई लाइन आ गई। और जब हम ना बिल बनाते हैं या बिल का फॉर्मेट बनाते हैं तो एम ऑब्लिक एक एस होता है, मेसर्स या ऐसे कुछ होता है इनका। और उसके बाद आप यहाँ से ना ऐसे लाइनें खींच देते हैं कि अगर बिल बनेगा तो उसका कोई नाम तो होगा कंपनी का या जो भी, तो यहाँ तक आप बना लें, एंटर मारें। फिर एक और लाइन, नई लाइन आप ऐसे ही दे सकते हैं थोड़ा। कई बार हम कंपनी के नाम या जिसके नाम का बिल बना रहे हैं उसके नाम के साथ साथ एड्रेस भी लिख देते हैं, तो एड्रेस के लिए भी जगह छोड़ दीजिए आप ऐसे ही। अब यहीं पे ना मंथ भी हम लिख देते हैं, मंथ की कौन से महीने का बिल है। लास्ट में आप यहाँ पे मैनुअली आप लिख देंगे कौन से महीने का बिल है। जैसे न्यूज़ सर्विसेज है, मंथली बिल देते हैं, रोज़ रोज़ का इनका ज़्यादा है नहीं, तो मंथ भी लिख सकते हैं या फिर डेटेड आप डेट लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये ऑप्शन भी डाल दिया हमने। फिर एंटर मारेंगे आप। इसके बाद सर्ट में आप जाइए, टेबल ले लीजिए। टेबल में आपको मैं ऐसे पाँच ले रहा हूँ और इधर से मैंने तीन लिया ऐसे, ठीक है। बहुत सिंपल बिल रखेंगे। यहाँ पे मैंने कर दिया सीरियल नंबर, जो आमतौर पे होता है कि भाई एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर अलग अलग प्रोडक्ट्स का, तो सीरियल नंबर आपने ले लिया। टैब दबाने से अगले पे आ गए। फिर आपने कहा पर्टिकुलर्स। पर्टिकुलर्स का मतलब होता है कि क्या आइटम है, किस तरह का प्रोडक्ट है, क्या उसका नाम लिखना होता है। फिर टैब दबाया आपने, क्वांटिटी लिखना होता है, कितनी क्वांटिटी है, है ना, तो आपने क्वांटिटी कर दिया, एंड क्वांटिटी कर दिया। उसके बाद आपको उसके रेट्स बताने पड़ेंगे, कितने का है रेट, रेट क्या है उसका, वो आपने बता दिया। Then यहां पर आप ये भी कर सकते हैं कि अमाउंट बताएं आप, अमाउंट, ठीक है जी। अमाउंट में एंटर मार के ना मैं क्या कर रहा हूं कि एक आर रुपीज में और थोड़ा सा स्पेस देकर मैं यहाँ पे पैसा भी बताता हूँ, पैसा, रुपीज और पैसा दोनों। तो इस तरह से करा और फिर यहाँ पर आप एंटर मारते जाइए, मारते जाइए, मारते जाइए जहां तक आपको चाहिए। जैसे मैं इसको थोड़ा छोटा कर देता हूँ, ये देखिए जितने एंटर मारने हैं आपको देख लीजिए, वहां तक ले जाइए जहां तक अगले पेज पे ना जाए, मतलब आपको थोड़ा सा जगह बना के। तो ये मैंने यहाँ तक कर दिया ये, ठीक है जी, यहाँ पे। और ये लास्ट वाली लाइन मैंने टोटल के लिए रख दिया। फिर इसके बाद क्या है कि अगर आपको अमाउंट और रुपीज़ और पैसा अलग करना है तो यहाँ पे एक ऑप्शन आता है, ये पेज लेआउट के अंदर ड्रॉ टेबल है ना, ड्रॉ टेबल पे जाएंगे तो आप अब ऐसे खींच सकते हैं, ये देखिए ऐसे। तो ये भी एक तरीका है। अदरवाइज मर्ज करके, जो ये वाला ऑप्शन था आपका, मर्ज करके और then आप इसको अलग अलग कर सकते हैं। तो ये एक ऑप्शन है, स्केप कर दिया मैंने। यहाँ पे आप चाहें थोड़ा सा नीचे कर सकते हैं, यहाँ पे टोटल वगैरह के लिए। और नीचे की तरफ आपको एक एक फ्रेज होता है ई और ई, इसको लेफ्ट कर देना है। एन ओ ई मतलब एरर एंड ओमिशंस एक्सेप्टेड, ऐसे करके आ, कई बार आपने बिल वगैरह में देखा हो भूल चूक लेनी देनी ऐसे या इस तरह का ना, तो इसका मतलब है कि इस तरह का, इसका इस फ्रेज का मतलब होता है कि अगर कोई बिल में कुछ गड़बड़ बड़ा है तो सीधा कोर्ट मत चले जाना भाई, <laughs> मतलब बिल बदला जा सकता है कुछ ऐसे, तो केस वेस नहीं कर देना टाइप, तो वो इस तरह का है। इसको इसको बोलते हैं एरर एंड ओमिशंस एक्सेप्टेड करके इसका पूरा फुल फॉर्म है। तो ये लिखा जाता है। फिर आप टैब दबाएंगे, टैब थोड़ा सा स्पेस देकर, और यहाँ पर आपको अगेन जब ये जो न्यूज़पेपर वाले हैं या न्यूज़ सर्विस वाले, इनका नाम यहाँ पे दोबारा आएगा, तो थोड़ा सा स्पेस दे दो ऐसे। तो ये प्रोसेस है। आपको अगर लगता है यहाँ पर जगह थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है ना, तो हम क्या करते हैं यहाँ पर लेआउट के अंदर मार्जिन में कस्टम मार्जिन कर लेते हैं। टॉप और बॉटम बहुत ज़्यादा अगर वेस्ट हो रहा है तो हम टॉप को थोड़ा सा कम भी कर लेते हैं आपकी नीड के हिसाब से। और फिर ये यहाँ पे अगर लगता है इसके बाद स्पेस होना चाहिए तो आप ऐसे कर लें ताकि यहाँ पे मोहर लग जाए, साइन लग जाए। और इसके बाद आप देखेंगे ना ओवरऑल जब कंट्रोल एफ टू करेंगे तो आप देखेंगे कि ये आपने एक तरह से bill book तैयार किया हुआ है ऐसे। एकदम बहुत सिंपल सा आपको बना कर दिखाया कि कैसे हम इस इन प्रोसेस का यूज़ करके ना हम बिल या कैश मेमो हम डिज़ाइन कर सकते हैं, तो एक फॉर्मेट बना सकते हैं।